Flora's Kitchen के मंगलवार के शो में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं जो सब्ज़ी लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है। आप ये रोज़ बना के खाइए तो आपकी हेल्थ जो है बहुत ही फिट रहेगी। इसमें बहुत सारे कैल्शियम की मात्रा होती रही है तो आपको घुटने का, कमर का दर्द भी आपको कम रहेगा। और हाँ, आपको अगर गैस की प्रॉब्लम है तो गैस के लिए भी बहुत ही फ़ायदा करता है। अगर आपको शुगर है तो शुगर को भी ये कंट्रोल करता है और आपका खून है वो साफ बनाए रखता है। मतलब ऑल इन वन सारे जड़ों का एक ही इलाज है। आप ये सब्ज़ी रोज़ खाइए, किस तरह से भी आप उबाल के भी खाइए, बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलते हैं Flora's Kitchen में और शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सहजन काट रही हूँ। इस तरह से आपको काटना है, स्किन आगे पीछे से निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको जितनी साइज़ चाहिए उस हिसाब से आप काट सकते हैं। इस तरह से आपको सारी सहजन काट लेनी है। जैसे ही कट जाएगी आपको दो फाड़े करने हैं इस तरह से। तो इस तरह से मैं सारे सहजन के दो पीस कर लूँगी ताकि हम जो इसके अंदर मसाला डालने वाले हैं वो आसानी से इसके ऊपर चिपक जाए और हमारी टेस्टी और एकदम हेल्दी वाली सब्जी बनके रेडी हो जाए। तो ये सारी फलियों को इस तरह से दो टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। तो ये हमारी कट के रेडी हो चुकी है। अब सब्जी बनाने की तैयारी करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान तरीका है, आप एंड तक ज़रूर वीडियो देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है और आप रोज़ ही हफ्ते में दो बार तो बना के खाएंगे ही। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में हमने रिफाइंड ऑयल डाला है दो टेबलस्पून जितना। हमारा तेल लगभग गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे सरसों। तो सरसों हम ऐड कर देंगे। ये सहजन को है ना, आप इसका सूप भी बना के पी सकते हो। इसको बॉईल करके इसकी प्रोसेस होती है, सूप भी इसका बना सकते हो और सर्दियों में आप पी सकते हो। बहुत ही अच्छा और हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसका सूप भी बना के पी सकते हैं आप। हमारी सरसों तड़क गई है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम ज़ीरा। तो ज़ीरा हमने ऐड कर दिया है और ज़ीरा भी अच्छी तरह से तड़क गया है। अब इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ी सी हींग। हींग डालने के बाद हम टेस्ट के लिए हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ मैंने दो से तीन हरी मिर्च काट के रखी है, वो इसके अंदर मैं ऐड करूँगी। हरी मिर्च डालने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर सकते हैं लहसुन। अगर आप नहीं खाते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। लहसुन से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये लहसुन जल ना जाए इसलिए हम थोड़ा सा पानी इसके अंदर ऐड करेंगे ताकि हमारा लहसुन अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और बिल्कुल ना जले। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आगे बताया है, सहजन का सूप भी आप बना के पी सकते हो। तो ये सूप आधा ग्लास या एक ग्लास एक महीने तक सेवन कर लो तो आपके घुटने और कमर का दर्द है वो बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारे मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे सहजन की फली। तो ये सब्जी हमने काटी थी वो ऐड कर देंगे इसके अंदर और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारा लहसुन है और हरी मिर्च है वो अच्छी तरह से लपेटने में आ जाए सहजन के साथ। उसके बाद हम रेगुलर वाले मसाले जो है घर में यूज़ करते हैं वही वाले ऐड करने वाले हैं। तो हम सबसे पहले इसके अंदर ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर।
अब इसके अंदर मैं तीखी वाली लाल मिर्च है वो थोड़ी सी डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने हरी मिर्च तीखी वाली है वो ज़्यादा तीखी थी, वो वाली ऐड की है। और यहाँ मैं कश्मीरी पाउडर है लाल मिर्च वो ऐड करूँगी, जिससे कलर मेरी सब्ज़ी का बहुत ही अच्छा है और ज़्यादा तीखा ना बने। वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी धनिया जीरा पाउडर। तो धनिया जीरा पाउडर है वो थोड़ा आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इससे ग्रेवी है वो अच्छी बनेगी इसकी। तो ये सारी मसाले हैं रेगुलर वाले, वो मेरे डल चुके हैं। स्वाद अनुसार मैं नमक भी डाल रही हूँ। नमक आपको ज़्यादा लग रहा होगा क्योंकि मैं इसके अंदर पानी ऐड करने वाली हूँ, तो मैंने पानी के हिस्से का भी नमक इसके अंदर ऐड कर दिया है। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स सारे मसाले जो है हमारी सब्जी के साथ लपेटने में आ चुके हैं। अब इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी हमको ज़्यादा लेना है, तो यहाँ मैं डेढ़ से दो ग्लास जितना पानी इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ, ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। और इसके अंदर हम स्पेशल एक इंग्रेडिएंट्स डाल रहे हैं सीक्रेट, जिससे हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहना। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा पानी मैं ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ मैंने दो ग्लास जितना पानी है वो इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरह से हम पकने देंगे। तो पकने के लिए इसके ऊपर हम लिड लगा देंगे और इसको अच्छी तरह से पक जाए उसका वेट करेंगे। तो मैं इसके ऊपर लिड ढक देती हूँ ताकि आसानी से पक जाए ये। तो यहाँ पर मैंने लीड ढक दी है और गैस का जो है एकदम फुल कर देंगे और इसको पकने देंगे। तो गैस यहाँ पर मैंने एकदम स्लो था, इसको मैंने फुल कर दिया है। अब थोड़ी देर में हम देखेंगे सब्ज़ी अच्छी तरह से पक चुकी है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है, इसका टेक्सचर भी खूब अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम चेक कर लेंगे ये फली पकी है कि नहीं पकी है। तो एक फली हम निकाल के चेक कर लेंगे। ये सेवेंटी से एटी परसेंट पक गई हो तो आगे की प्रोसेस हम करेंगे। तो लगभग हमारी पक चुकी है, एटी परसेंट जितनी पक चुकी है। अब ख़ास इंग्रेडिएंट्स है वो इसके अंदर डालना है, जिससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पर मैं बेसन ऐड कर रही हूँ। बेसन से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है और थोड़ी गाढ़ी भी बनती है। तो इस तरह से ही आपको दो से तीन टेबलस्पून बेसन ऐड करना है। ऐड करने के बाद क्या करना है, इसको मिक्स नहीं करना है फ्रेंड्स। तो यहाँ मेरे पास छोटी टेबलस्पून है तो मैं चार टेबलस्पून ले रही हूँ और इसको ढक के ऐसे ही हम छोड़ देंगे और गैस जो है हम स्लो कर देंगे और ऐसे ही इसको पकने देंगे। तो थोड़ी देर के बाद हम चेक करके आपको दिखाएंगे कि सब्ज़ी कैसी लग रही है। तो फ्रेंड्स अब दस पंद्रह मिनट हो गई, हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा बेसन जो है अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है इसके अंदर। इस तरह से आपको मिक्स करना है। बेसन भी हमारा अच्छी तरह से पक चुका है, बॉईल हो चुका है। अब ये सारी सब्जी को मिक्स कर लेंगे बेसन के साथ। तो फ्रेंड्स इसको अच्छी तरह से चला लेंगे और इसको जब हमने बेसन मिक्स कर दिया है इसके साथ, सब्जी के साथ, तो इसको दो मिनट या पाँच मिनट इस तरह से लीड लगा के हम रहने देंगे। और गैस जो है एकदम स्लो ही रखनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइनली हमारी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। ये सब्जी के साथ आप रोटी, पराठा खा सकते हैं और सर्व कर सकते हैं। आप लंच या डिनर में इसको खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार हमारी सब्जी बनके रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब मैं गैस ऑफ कर रही हूँ। तो चलिए, हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है। इसको सर्विंग प्लेट में निकाल देते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमारी सब्जी कैसी बनी है। तो फ्रेंड्स, आपको ये सहजन की सब्ज़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन सारे ऑल कर दे, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप मेरे से कनेक्ट हो सको। तो मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूँगी ऐसी ही मज़ेदार, टेस्टी और authentic recipe के साथ अगले मंगलवार को शाम को चार बजे। Thanks for watching.